हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज लेकर आई हूँ नमकीन पारे। खाने में एकदम क्रिस्पी लगेगा तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, हाफ के जी है, इसके मतलब कि 500 ग्राम है। मैंने पाउच लिया है, maida वाला पाउच आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। आप पाउच भी ले सकते हो, चाहे खुला भी मिलता है। खुला लेने से कीड़ा रहता है। बड़ा सा बाउल में दो कप maida लिया है। maida को छन्नी से छनना नहीं है, maida छाना हुआ है। मैदे में नमक अपने रिकॉर्डिंग डाल सकते हो। आधा स्पून कलौंजी डालना है, आधा स्पून अजवाइन डालना है। अजवाइन को हाथ से मसल कर डाल देना है। इसके बाद छोटा वाला कप से आधा कप oil डाल देना है। आप शुद्ध घी भी डाल सकते हैं, मैंने रिफाइंड oil डालना है। डालने के बाद आप अपने हाथों से मसलना है, दो तीन मिनट तक मसलना है। maida और oil दोनों को जितने मसलिएगा उतने ही नमकीन पारे क्रिस्पी लगेंगे। देखिए maida और oil मिल गया है, मुट्ठी भी बना जा रहा है। अब मैदे में पानी थोड़े थोड़े डालेंगे, जब ज़रूरत पड़ेगा तो भी डाल सकते हैं। मैदे को को बिल्कुल रोटी की आटे जैसा गूँथना है, हार्ड नहीं गूँथना है, नहीं तो नमकीन पारे ठीक से नहीं बनेंगे। आटे को एक दो मिनट तक ढक कर रख देते हैं। दो मिनट हो चुका है, मैदे बिल्कुल सॉफ्ट हुआ है। मैदे को फिर से गूँथ लेना है। नमकीन पारे एकदम कुरकुरे होंगे और अच्छे भी होंगे। फिर से अब गूँथ के रख देते हैं। मैदे को अपने हाथों से चिकना कर लेना है। चिकना करने के बाद मैंने चाकू से कट कर लेना है। तीन लोइया हुआ है, उसको अब गोल गोल कर लेना है। लोइयों को मैदे में दोनों तरफ से लपेट लेना है। लपेटने के बाद अपने उंगली से फैला लूँगी। फैलाने के बाद मैंने बेलन से रोटी जैसा बेल लेना है, एकदम पतला बेलना है, तब नमक पारे बनेगा। रोटी को बेलन से घुमा घुमा कर बेलना है। बेलने के बाद बेलन से चारों तरफ से बेलन को घुमाना है, एकदम रोटी जैसा पतला बेलना है। अगर मोटा बनाइएगा तो नमक पारे ठीक से नहीं बनेगा। इसके बाद आप चाकू के नोक से आप पतला कट कर लेना है, जैसे कि बर्फ़ी के आकार जैसा कट कर लेना है।
पहले तो आप oil को हार्ड गरम कर लीजिए, तब आप सारे नमकीन पारे डाल दीजिए। गैस को धीमी कर लेना है। पहले तो आप धीमी गैस पर namakpare को फ्राई करना है, तब आप गैस को तेज़ करके फ्राई कर लेना है, जैसे कि namakpare कुरकुरे होंगे और क्रिस्पी होंगे। अब namakpare ब्राउन हो चुका है। अब जाली वाला छन्नी से निकाल दीजिए। ऐसे में जाली वाला छन्नी oil सारा निकल जाता है। आप namakpare बन कर तैयार हो गया है। दोस्तों namakpare बनकर तैयार हो गई है। मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो शेयर करिए और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। दोस्तों आप लोग namakpare एक दो सप्ताह रख कर खा सकते हैं और चाय के साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं, बच्चे भी बहुत पसंद से खाते हैं। आपका घर में कोई मेहमान आए तो दे सकते हैं। Thank you.